हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आपका। SSC CONSTABLE GD 2018 recruitment policy ये कहती है कि 9 महीने में भर्ती पूरी हो जानी चाहिए या की जानी चाहिए, लेकिन भर्ती जो है वो 2018 में शुरू हुई, अभी 2021 का जो है लगभग तीन साल होने को आ रहे हैं, भर्ती अभी तक चल ही रही है। अब दूसरी बात यहाँ पर ये बताने बताना चाहूँगा मैं कि देखिए किस तरीके से कैंडिडेट्स के साथ में नाइंसाफ़ी हुई है। जो सेलेक्ट नहीं हुए वो भी अपने साथ में नाइंसाफ़ी महसूस कर रहे हैं, जो सेलेक्ट हो गए वो भी नाइंसाफ़ी उनके साथ में भी हो रही है यहाँ पे कि कोरोना की वजह से ज्वाइनिंग डिले हुई। कोरोना ने तो पहले ही पूरी दुनिया को मार रखा है, उसके बाद ये जो गांव के बच्चे हैं इनको क्यों मारा जा रहा है, इस पर कोई जिसको कहता है ना कि दिल्ली में बैठे हुए हमारे आला अफसर जो हैं वो गौर तवज्जो नहीं कर रहे हैं, और जो ग्राउंड के भी जो अफसर हैं वो भी छोटे-छोटे पॉइंट्स में पूरा नियम कानून लगाकर उस उस लड़के को वापस घर भेज भेजा जा रहा है जिसकी माँ ने बड़े अरमान से उसके तिलक लगाकर उसको रवाना किया था कि मेरा बेटा भर्ती हो गया है, मिठाइयाँ बट गई थी। अब क्या उस माँ पर बीत रही होगी और क्या वो कैंडिडेट पर बीत रही होगी और क्या उस पिता पर बीत रही होगी जिसका बेटा जो है वो दो महीने सीआरपीएफ में बीएसएफ में रह के वापस घर आ गया है। क्या जवाब उनके पास में बन रहा होगा। बड़ा अफसोस हमें हो रहा है इस सिस्टम पे कि ये सब क्यों किया जा रहा है इनके साथ में। देखिए ज्वाइनिंग मेडिकल जो है वो 12 महीने से, जो मेडिकल की वैलिडिटी जो है वो 12 महीने से बढ़ाकर 18 महीना कर दी गया है, उसका लेटर आ गया। उसके बावजूद भी वो लेटर जो है पॉलिसी लागू क्यों नहीं की जा रही है। वो लेटर 16 अप्रैल को इशू हो गया है। वो जब सीआईएसएफ अपने ज्वाइनिंग लेटर में उसको मेंशन कर रही है, आसाम राइफल ने वो लेटर लिखा था, बाकी फोर्सेस को भी वो चला गया है। एडीजी मेडिकल जो है वो सभी फोर्सेस के एक ही हैं, उसके बावजूद भी जो कंपोजिट हॉस्पिटल है वहाँ तक वो लेटर नहीं पहुँचा है और कंपोजिट हॉस्पिटल में वही पुराने रूल्स एंड रेगुलेशंस के तहत कार्रवाई की जा रही है कि फोर्स जो है उसको एक ऐसा वर्क फोर्स मिले जो मेडिकली पूरी तरीके से फिट हो, स्ट्रांग हो, और मेडिकल की जो सूटेबिलिटी जो है वो तय करने की जिम्मेदारी जो है वो फोर्स के मेडिकल ऑफिसर्स के, बिल्कुल फोर्स के मेडिकल ऑफिसर्स की है, लेकिन एप्लीकेशन ऑफ माइंड भी होना चाहिए वहाँ पे कि ये डिले क्यों हुआ। ये डिले तो एक्चुअली इस महामारी की वजह से हुआ है। अब जो महामारी से तो बच गया, कोरोना से बच गया, लेकिन जो मैं जो फोर्स के रूल्स रेगुलेशंस हैं उससे एक कैंडिडेट जो है उसकी खुशी जो है वो दो महीने में ही काफूर हो गई। चलिए यहाँ पर देखिए हम बात करते हैं, एक कैंडिडेट हैं हमारे महाराष्ट्र के, उनको रिजेक्ट रिजेक्ट कर दिया गया, उनको मेडिकल करके उनको घर भेज दिया गया है। पॉइंट क्या है वो आपको दिखा देता हूँ। ये उंगली आप देख रहे हैं, देखिए इस उंगली में इनको अनफिट किया गया है, जो अनफिट करके इनके जो जो इनके अरमान जो हैं, वर्दी का जो अरमान था, वर्दी का सपना था, वो पूरा हो गया था। कितने समय से मेहनत कर रहे थे, इनका फैमिली बैकग्राउंड क्या है, ये कहाँ रहते हैं, किस देश के कौन से हिस्से में रहते हैं, उन सब वो जो सारे फैक्टर्स हैं वो तो साइड में हो गए। और कोरोना की वजह से जो ज्वाइनिंग डिले हुई, उसके बाद गृह मंत्रालय ने भी डेढ़ साल कर दिया गया मेडिकल वैलिडिटी, लेकिन ये उंगली में एक कैंडिडेट को आउट कर दिया जाता है। ये इनका ऑफर ऑफ अपॉइंटमेंट जो है उसको रद्द करने का देखिए दिखा देते हैं आपको कि कृपया इस कार्यालय के समसंख्यक पत्र दिनांक 13 फरवरी 2021 के संदर्भ में कर्मचारी चयन आयोग द्वारा केंद्रीय सशस्त्र पुलिस बल में सिपाही जीडी पद पर भर्ती हेतु आयोजित सिपाही जीडी भर्ती परीक्षा 2018 में आपका चयन अंतिम रूप से होने से के उपरांत आपको पुलिस उप महानिरीक्षक भर्ती महानिदेशालय नई दिल्ली के पत्र संख्या, ये पत्र संख्या के निर्देशानुसार आपको इस ग्रुप केंद्र में सिपाही जीडी के पद पर ज्वाइनिंग करने हेतु दिनांक 17 मार्च 2021 पूर्वाह्न या इससे पहले रिपोर्ट करने के लिए इस कार्यालय के संदर्भित पत्र के तहत निर्देशित किया गया था। आपके इस ग्रुप केंद्र में रिपोर्ट करने के उपरांत विद्यमान नियम तथा नियुक्ति प्रस्ताव में उल्लिखित शर्त के अनुसार आपका चिकित्सा जांच कराया गया, जिसमें आपको अनफिट घोषित किया गया। तदुपरांत आपको एक और अवसर प्रदान करते हुए चिकित्सा बोर्ड गठित करते हुए आपका पुनः चिकित्सा जांच कराया गया, जिसमें भी आपको अनफिट घोषित किया गया है तथा सेवा हेतु योग्य नहीं पाया गया है। आप देख सकते हैं कि उंगली जो है उसमें इनको अयोग्य घोषित कर दिया गया है। और नियुक्ति प्रस्ताव में उल्लिखित शर्त कौन सी थी कि आपका रिक्रूटमेंट मेडिकल जो है उसको एक साल से ज़्यादा हो जाता है तो आपका दोबारा से मेडिकल किया जाएगा। Medical recruitment medical validity according to medical guideline one year है। अब साथ में नीचे क्या लिखा गया है इसमें, अतः आपकी उम्मीदवारी को रद्द करते हुए आपको इस कार्यालय के संदर्भित पत्र दिनांक 13 फरवरी 2021 के तहत जारी नियुक्ति प्रस्ताव को निरस्त निरस्त किया जाता है तथा आपको सूचित किया जाता है कि अब यहाँ पर सूचित भी कर दिया जाता है इनको। भाषा देखिए, जो हमारा जो फोर्स की जो भाषा है वो क्या एक आदेश किया जा रहा है कि आप भविष्य में इस कार्यालय द्वारा जारी उपरोक्त नियुक्ति प्रस्ताव के आधार पर सिपाही जीडी के पद पर पुनः भर्ती हेतु कोई भी दावा प्रस्तुत नहीं करेंगे। क्या इनके कानूनी अधिकार सुरक्षित नहीं है? क्यों इनके केस में मेडिकल जो वैलिडिटी 18 महीने कर दी गई है वो लागू क्यों नहीं किया गया? कब साइन हुआ है? 8/5/2021 को साइन हुआ है और ये कैंडिडेट जो है इनको 8/5 को साइन करके 10 को इनको लेटर दे दिया गया और कहा कि अब आप घर चले जाइए। और वो स्टाफ जो है वो भी देखिए बड़ा हताश और निराश होता है ऐसे स्थिति में। जो हमारे लोअर स्टाफ होते हैं, हमारे हेड कांस्टेबल, हमारे एएसआई, हमारे सब इंस्पेक्टर्स जो डायरेक्ट डील करते हैं रिक्रूट से, क्योंकि सुख दुख के साथी वही लोग होते हैं जो हमारे पीटी उस्ताद होते हैं, जो हमारे जो हमारे ड्रिल इंस्ट्रक्टर्स होते हैं, जो हमारे सीएचएम होते हैं वहाँ पे, या जो मेंटोर होते हैं, वो डायरेक्ट सुख दुख के साथी होते हैं जो हमारे रिक्रूट कांस्टेबल्स होते हैं उनके।
और ऐसा लेटर देते समय उसके भी हाथ कांपे होंगे, बता देता हूँ आपको, क्योंकि वो भी नहीं चाहते कि जो खुशी से वहाँ पे आया है वो वहाँ से रवाना हो। कुछ अपनी मर्ज़ी से जाते हैं, वो बहुत उनको भी समझाया जाता है, लेकिन यहाँ पर देखिए मजबूर किया जा रहा है जाने के लिए। उसके बाद आगे दिखाते हैं आपको, अब अनफिट किसमें किया वो भी आपको दिखाते हैं। देखिए अब इनको अनफिट किया गया है, अनफिट फॉर सर्विस। देखिए रिव्यू मेडिकल बोर्ड ने अनफिट फॉर सर्विस। अब ये जो रिव्यू मेडिकल बोर्ड है, इनको एक बात पूछा जाए कि क्या यदि यही पॉइंट, यदि ये कैंडिडेट को ट्रेनिंग में चोट लग जाता और ये उंगली जो है इनका इस तरीके से हो जाता, ट्रेनिंग में गेम सेशन भी होता है, या वहाँ पर गेम में इनको बॉल लग जाता, ये इनको बॉल लगा है एक्चुअली, चोट जो है वो क्रिकेट खेलते हुए बॉल लगा हुआ है इनको, तो भी क्या ये अनफिट फॉर सर्विस हो जाते हैं? Unfit as per S O G seven three A page twenty one of recruitment manual May 2015। ये रिक्रूटमेंट मेडिकल मैनुअल भी आपको दिखा देते हैं कि ये 2015 का क्या है, उसको हम देख लेते हैं। तीन स्पेशलिस्ट ऑफिसर्स ने इनको अनफिट कर दिया। ये रिक्रूटमेंट मेडिकल है, hand and fingers, page number 21, ये पेज नंबर 21, इसका हवाला देके किया गया है, loss of only soft tissues of terminal phalanx of little finger of one or both hands is to be accepted. यानी कि सिर्फ लिटिल फिंगर में यदि वो प्रॉब्लम है तो एक्सेप्टेड है, बाकी उंगलियों में वो प्रॉब्लम है तो एक्सेप्ट नहीं होगी, यानी कि वो डेढ़ साल वाला नियम भी लागू नहीं होगा। और यानी कि ऐसा लगता है कि जैसे तैयार ही बैठा था वहाँ पे स्टाफ कि इनको आने दो और इनको, ये लेटर जो है इसको अभी तक लागू नहीं किया जा रहा है। ये लेटर है हमारा न्यू दिल्ली से इशू है, नॉर्थ ब्लॉक, कब इशू हुआ है वो भी आपको दिखा देता हूँ। ये हुआ है 16 अप्रैल 2021 को, 16 अप्रैल 2021। इनका मेडिकल कब हुआ है वो भी देख लेते हैं। इनका 4/5/2021 को, 16/5 को उधर रिक्रूटमेंट मेडिकल वैलिडिटी 1.5 ईयर करने की बात हो जाती है, आदेश हो जाता है, एडीजी मेडिकल को मिल जाता है। उसके बावजूद कंपोजिट हॉस्पिटल नागपुर में 4 मई 2021 को एक कैंडिडेट का मेडिकल किया जाता है और उनको अनफिट घोषित कर दिया जाता है और उनकी तैयारी कर दी जाती है। और जब वो कैंडिडेट ये बात करता है कि सर ये तो अभी वन पॉइंट हाफ ईयर कर दिया गया है तो मुझे आउट क्यों किया जा रहा है, तो उनको बताया जाता है कि अभी तक हमारे पास में ऐसा कोई आदेश नहीं आया है, क्योंकि सरकारी काम जो है वो आदेश से होता है। लेकिन ये आदेश जो है, एक आदेश ऐसा आ गया कि ये जो है इससे कुछ हमारे साथी बच जाएंगे ये नाइंसाफ़ी से। क्या है वो? वो है, अब इसका पैरा जो 3 है वो मैं आपको लिए पढ़ देता हूँ। The competent authority has approved for extension of the validity period of findings opinion of the recruitment medical board from 1 year 12 months to 18 months from the date of fitness to joining the service in respect of Seventy eight thousand six hundred sixty six. अब ये अठहत्तर हज़ार छः सौ छियासठ कैंडिडेट्स जो हैं वो कौन से हैं, उसका भी अभी संशय ही चल रहा है। Candidates of Constable GD in CAPF, NIA, SSF and Rifleman GD in Assam Rifle Examination 2018, whose detailed medical examination DME was conducted during the period कब से कब तक था? 9 जनवरी 2020 से 13 फरवरी 2020। अब इनका वन एंड हाफ ईयर जो है वो कब कंप्लीट होता है? यदि 9 को भी मेडिकल होता है तो 9 जुलाई तक जो है, 9 जुलाई तक तो इनको आउट किस आधार पर कर दिया गया, मेरे ये नहीं समझ आ रहा है। अब इनका मेडिकल कब हुआ है? इनका यदि 13 फरवरी को हुआ है तो 13 अगस्त तक तो इनको रोका जाना चाहिए था, इनको मौका दिया जाना चाहिए था। और आउट की वजह क्या है? क्या वो जो वो जो फिंगर जो टिप है, और उसमें भी ये लिखा हुआ है कि उसमें जो स्पेशलिस्ट ओपिनियन जो दिया है उसमें ये कहा गया कि बोनी इशू नहीं है, यानी कि बोन्स जो है वो तो बिल्कुल ठीक है। तो दोस्तों ये आप खुद देख रहे हैं। और देखिए बात जहाँ आती है नाइंसाफ़ी की, वहाँ हम तो बोलेंगे कि ये हमारा काम है सच्चाई सामने लाना, कि हम तो बोलेंगे कोई शक और डाउट होता है किसी को इस, अब ये वीडियोस से क्या होता है कि कुछ हमारे खिलाफ खड़े हो जाते हैं, कुछ कमेंट्स आते हैं, बड़े भद्दे कमेंट्स आते हैं। उनको मैं कहना चाहूँगा यदि आपको डाउट है, मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में नंबर दे रहा हूँ, आप व्हाट्सएप कीजिए, उस पर आपको कॉल पर बात करनी है तो वो भी हम करेंगे आपसे। यदि आपका कोई डाउट है वो बिल्कुल क्लियर करने की कोशिश करेंगे, लेकिन हम ये जो हमारे साथी हैं जो जिनके साथ नाइंसाफ़ी हो रही है, इनके हम साथ खड़े हैं। ये रिक्रूटमेंट मेडिकल वैलिडिटी का जो पॉइंट है वो हमने एडवोकेट के साथ में डिस्कस कर लिया एक्चुअली। और जो लीगल पॉइंट है वो देखिए वो एडवोकेट डिस्कस करेंगे, वो हम जल्द ही कोशिश कर रहे हैं कि अभी राजस्थान में लॉकडाउन चल रहा है, ये यदि हमें मौका मिल जाता है तो हम जल्द ही इसके लिए इंटरव्यू करने की कोशिश करेंगे एडवोकेट से, उसको पूरे पॉइंट्स डिस्कस करने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों यदि ऐसी नाइंसाफ़ी आपके साथ हो रही है तो आप चुपचाप घर पे नहीं बैठना है, इसको रिप्रेजेंट करना है, इसको इसका रिप्रेजेंटेशन आपका जो है एमएचए तक आपका जाना चाहिए कि ये क्यों हो रहा है। जब एमएचए ने डेढ़ साल कर दिया गया है उसको, तो डेढ़ साल की अवधि से पहले उनको वो जो फिटनेस वाला जो था नियम वो लागू है इनको, ये पहले से है प्रॉब्लम, ये उंगली जो है इनका बाद में नहीं टूटा इनका, क्योंकि ये जो उंगली है इसके बारे में इनका मेडिकल हिस्ट्री शीट जो है उसमें लिखा हुआ है कि ये उंगली में ऐसा प्रॉब्लम है, लेकिन ये किस आधार पर मेडिकल ऑफिसर ने इनको फिट किया है वो मेडिकल ऑफिसर का विवेक पर निर्भर करता है। वो सेटिस्फाई थे इसलिए ये फिट हो गई। यदि यही कैंडिडेट इस फिंगर में अनफिट हो जाते और ये स्पेशलिस्ट का ओपिनियन लेकर रीमेडिकल में यदि ये फिट हो जाते तो इनके ऊपर ये एक साल डेढ़ साल वाला नियम लागू नहीं होता और ये बच जाते, यहाँ पे इनका वर्दी बच जाता।
तो ये जो नाइंसाफ़ी है ये नहीं होनी चाहिए। वर्दी बड़ी मुश्किल से मिली, बड़े नाजों से एक कैंडिडेट जो है अपने घर से रवाना हुआ, बड़ी खुशियाँ थी घर में, लेकिन वो खुशियाँ जो है वो दो महीने भी नहीं टिक पाई और कैंडिडेट को वापस घर भेज दिया गया और मैस बिल काट के उसका हिसाब कर दिया गया। दो महीने तक उससे घास भी कटवाया गया। वो घास कटवाना जो है वो तो बंधुआ मजदूरी में चला गया, वो तो ठीक है, आप दो महीने रह के आप अनफिट हो गए तो आप घर जाइए। यदि ये फाइट करेंगे यहाँ पर, और फाइट देखिए जीतने के लिए इनको फाइट की शुरुआत करनी पड़ेगी। किसी भी जंग का पहला उसूल है कि जंग जीतने के लिए जंग की शुरुआत करनी होगी। हमारे बहुत सारे साथी ऐसे भी थे जो री मेडिकल में उनको अनफिट किया गया था, उन्होंने अपनी जंग की शुरुआत की और वो जंग जीत गए। कुछ हमारे साथी ऐसे भी थे जिनको रिजेक्शन दे दिया गया था, रिजेक्शन स्लिप उनके आगे थे, बहुत छोटे छोटे पॉइंट्स थे, उनमें आ गए थे कि आपने फॉर्म नंबर वन जो है वो साथ में नहीं भेजा, जबकि फॉर्म वन जो है वो तो फोर्स के पास में रहता है, उसको भेजने की ज़रूरत कहाँ से आ गई कि उसको आपने साथ में अटैच नहीं किया। इस आधार पर रिजेक्शन स्लिप कैंसिल हो गई। आपने स्पेशलिस्ट का ओपिनियन नहीं लिया, आपने वेट का जो पॉइंट है वो आपने सर्जन से क्यों करवा दिया, आपने वेट का पॉइंट जनरल फिजिशियन से आपको करवाना चाहिए था। ये ऐसे जो पॉइंट्स थे इनके ऊपर जो हमारे साथी फाइट किए वो मेडिकल करवा गए और वो अपना इंतज़ार कर रहे हैं। तो दोस्तों रुकना नहीं, थमना नहीं, अब ठानना है कि वर्दी को हर हाल में पाना है। और यदि वर्दी किसी वजह से मिलने में दुश्वारियाँ परेशानियाँ हो रही हैं, ऐसी नाइंसाफ़ी हो रही है, तो उसके लिए फिर से ठानना है कि मैं ले के रहूँगा, मेरा हक है ये। जय हिंद।